और अब बारी है विपक्षी दलों से सवाल करने की सबसे बड़ा चहरा जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए उतरप्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री, समाजवादी पार्टी के मुख्या और मौजूदा वक्त में विपक्षी इंडिया को मजबूती देने का काम लगातार आपकी ओर से किया जा रहा है कभी अपने बयानों के जरिये, कभी आक्शन के जरिये, तो कभी तावर तोड़ सरकार पर वार करके बहुत स्वागत है अखिलेश यादव जी आपका जी ट्वेंटी का चुनाब कनेक्शन, इस सेशन का नाम हमने ये रखा है आपकी ओर से भी पहले कुछ इस तरह के बयान दिये गया है, जिससे ये सामने आया कि जी ट्वेंटी के जरिये क्या बीजेपी खुद के पक्ष में महौल बनाने की कोशिश कर रही है, आपको भी लग रहा है क्या या फिर एक बहुत बड़ी उपलब्धी के तौर पर जी ट्वेंटी को देखना चाहिए मैं सबसे पहले आपका धनिवाद देता हूँ और धनिवाद के साथ साथ जो विशेय आपने मेरे लिए तैक किया है कि जी ट्वेंटी इसका इलेक्शन कनेक्शन क्योंकि बीजेपी को हम सब जानते हैं और बीजेपी के समय समय पे लिडर्स को हम लोगों ने सुना है वो यह कहते हैं कि हम हमेशा चुनाओ के लिए तैयार रहते हैं तो जी ट्वेंटी का जो आपने टॉपे रखा है कनेक्शन सीधा सीधा यह साबित करता है कि चुनाओ कनेक्शन तो ही इसका और फिर मैं तो बीजेपी से कहूंगा कि अगर हमेशा आप चुनाओ के लिए तैयार रहते हैं आप उत्तवधेस में इतनी जगे इवेंट कर रहे हैं देश में तमाम जगे हुए हैं आप इस बार मनीपुर में क्यों नहीं करते हैं आप कम से कम ये देश और दुनिया को संदेज जाए कि जी टवन्टी मनीपुर में हुआ है मनीपुर में हालात बिलकुल ठीक है आपको लग रहा है कि दिल्ली के बजाए मनीपुर में इस कारकरम का अउजण होना चाहिए वरना दिल्ली या पाकी जगों पर होता है तो आपको लगता है कि जनता के गाड़ी पैसे की बरबादी है ये उस विसे पर मैं नहीं आना चाहता था कि गाड़ी कमाई की बरबादी है अगर बीजेपी इनी इवेंटों का लाव लेना चाहती है तो वो पॉलिटिकल पार्टी का जो अपना फंड है उससे स्पांसर करें सरकार क्यों स्पांसर करें या बजट का पैसा या आम टेक्सपेर का पैसा क्यों लगे और जी टूंटी में इसलिए बोल ला हूँ मनीपूर में क्योंकि मनीपूर के बारे में सरकार ये कहती कि हालाट ठीक है तो अगर G20 वहाँ पर हो जाएगा एक कारिक्रम तो उससे नकेबल देश बलकि दुनिया में लोगों का भरोसा बढ़ेगा मेरा बस इतना कहने का मतलब जितने भी इस तरह की कारिक्रम होते हैं वो देश की राज़ानी दिल्ली में कराए जाते क्योंकि दुनिया के बड़े-बड़े विकसित देश और विकास्रील देशों के जब इतने बड़े प्रतनिधी हिंदुस्तान में राज़ानी दिल्ली में मौझूद होंगे उसे एक सरशक्त भारत के बुलंद तस्वीर भी तो जाएगी दुनिया भर में भारत मजबूत हो ससक्त हो दुनिया में उचाई तक पहुँचे और जिन विश्वों पर आप बहस करना चाते हैं अर्थ ववस्ता कैसी हो हमारे देश की मजबूत हो समाजिक तानामाना हमारा मजबूत दिखाई दे जो इंवार्मेंट एशूस हैं वो हमें कम से कम उन पैर कि कई शहरों में करते हैं आप दिली से कोई हमें शिकायत नहीं है दिली तो राजजानी है सब आप एक हैं सभी इवेंट होते हैं लेकिन मनीपूर इस समय बड़ा मशनदा है अगर आप ये कहते हैं कि हमारा देश में एक प्रदेश बिलकूल ठीक है खुशाल है तो वहां क लरसकत भारत इसी को कहें अजहां पर हमारी बेटियं यह थे घूबाई जाएं आप किदर कौन से जीडीपी चाते हैं आप यह कौन से अधेले क्षा में यह आप या कौन सी तस्वीर आप इखाना चाते हैं इस इसलिए मनीपूर में दिल्ली में तो एक अगर इतने बड़े रास्ट के और देश को विक्सित करने के लिए देश डवलप्ट कंट्रियों में शामिल हो जाए तो नौर्थीज क्यों छूट जाएगा नौर्थीज का हिस्था भी वहाँ भी इवेंट हो इससे अच्छा हो मड़ीपुर के मुद्दे पर आप लोग अविश्वास प्रस्ताव सरकार के खिलाफ लेकर आए चर्चा भीवी सदन में ग्रिह मंत्री ने पहले बादबीर प्रधान मंत्री ने इस पर विस्तार से अपनी बात रखी क्या उससे विपक्षे इंडिया आप लोग संतुष्ट नहीं है इंडिया एक गड़बंदन का हिस्सा है क्योंकि G20 हो रहा है और G20 में दो G बाकि सब जीरो हैं दो ही लोग हैं वहां पर G2 बाकि सब जीरो हैं वहां पर कौन G2 आप भी जानते हैं हम भी जानते हैं सब जानते हैं और हम तो यूपी के नेताओं से सुनते हैं ये बाते हैं इसलिए वहां तो केबल G2 हैं बाकि तो सब 0 हैं और फिर जहां तक G20 हो रहा है तो कम से कम आपके channel को भारती जनता बार्टी का public interactive कोई प्रोग्राम हो जि कि भाजपा के घपले, भाजपा के मैं गोरक धन्दा, बाकी तो जनता अपने आप बता देगी जी टूंटी और जी के कितने मतलब है आप लोग इंडिया को लेकर बाहर निकल रहे हैं, जोर शोर से प्रिचार प्रिसार कर रहे हैं, प्रधानमंतरी मोधी समेथ पूरी BJP आप लोगों को घमंडिया करार दे रही है, नया नाम रग दिया है, विपक्ष इंडिया को घमंडिया तक बिहार तक आपको ये चैनल चलाना चाहिए इंडिया आज तक कम से कम वो बातें तो आएं जो इंडिया चाहता है आप तस्वीरों में G20 में आप लिखते हैं कि पूरी धरती हमारा एक परिवार है क्या कौन स्विकार कर लेगा ये बात कि आप जो तस्वीरों में दिखात हैं वो आपकी सच्चा ही है आप जिस आज तक चैनल पर इस वक्त बैठे हुए हैं वो इंडिया का सर्विस्ट्रेश्टी चैनल है और हमारा आज तक यूट्यूब चैनल दुनिया का सबसे बड़ा चैनल है तो आप इस लिहाद से इसको छोड़ सकते हैं कि हम जो भी मुद परिवारबाद और भृष्टाचार इन तीन मुद्दों ने आप लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर खड़ा कर दिया है आपने जैसा कहा कि आज तक दुनिया का सबसे बड़ा चैनल है देश का सबसे बड़ा चैनल है मैं आपको बधाई देता हूँ है मैं उस दिन क इनतजार करूँगा कि दुनिया का सबसे सचा चैनल बने है सबसे सचा और अच्छा ही है तब ही मैं देखता हूँ कि यूट्यूबर्स की जो विउशेप है वो नजाने कहां पोंच रही है ये बात मैं भी नहीं छिपा सकता ये बात तो आप भी जानते होंगे सर वही तो क्योंकरा में दे रही हूं कि आपको बोलना पड़ा है चैनल के बाद यूट्यूप चैनल तो केवल एक ठी आपका यूट्यूब नहीं जंता आज सच सुईकर कर रहे हैं अच्छा सुनना चाहती है तो कई यूट्यूब्स कई यूट्यूब्स चैनल शायद बड़े बड़े चैनलों से ज़्यादा उनके सब्सक्राइबर्स हैं आज यूट्यूब्स चैनलों से ज़्यादा बड़े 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 बातार हमलावर है कि परिवारबाद क्विट इंडिया प्रधानमंत्री के ओर से कहा गया तो उस्टे करण के मुद्दे पर कॉंग्रेस और आप पर सीधा वार है और भ्रष्टाचार को बार-बार उनकी ओर से उठाए जाता है कि भ्रष्टाचार चुंकि ये लोग कर रहे हैं डरे हुए है इस वज़े से अपने आपको बचाने के कोशच है आम लोगों से इनका कुछ भी लेना देना नहीं है तो पहले मैं किसका जवाब दूँ परिवारवाद का मैं इस हॉल में जब मैं आया हूँ आपके दिये हुए एक कार्ड को मैंने उस टेबल पर देखा है वो मंत्री के परिवारवाद के हिस्ता नहीं है जोतिरादित्यससिन्दिया और फिर जिस परदेश से मैं आता हूँ मैं तो लोगसभा के सांसत बाद में बना हूँ वहां के मोक्हिमंती सबसे पहले परिवारवाद की बज़े से लोगसभा के सांसत बने और मठ के सबसे बड़े उताधारी करी बने क्या वो परिवारबाद नहीं है बस मैंने दो ही नाम बता है कहो तो मैं पूरी सूची बता दू अध्यक्ष के बाद अध्यक्ष कौन बनेगा पार्टियों में सबसे बड़ा चहरा कौन होगा इसको लेकर बीजेपी आप लोगों से सवाल करने हैं पॉलिटिकल पार्टियों को काम करने के उस पर सवाल खड़ा करने हैं उस पर सवाल कैसे खड़ा कर सकते हैं आप अध्यक्ष चुना जाता है नॉमिल्टेट नहीं होता है ये बात आपको पता होनी चीए और जो लोग परिवारबाद की बात करने हैं ये पता होना चीए कि हम लोग सवा की टिकिट दे सकते हैं चुन करके लोग सवा में नहीं भेज सकते किसी को वो जनता ही भेजती है इसलिए बीजेपी दूसरों पर उंगली उठा करके अपनी कम्याना चिपाए अगर आज देश में सबसे बड़ी परिवारबाद पार्टी अगर कोई है तो वो भारती जनता पार्टी है कितने गिनूम है कितने गिनूम है अगर आप मैं तो आप से कहूंगा कि आप वो लंबी सूची जारी कर दीजिए अगर ये सच्छा चेनल है कि बीजेपी का परिवारबाद कितना बढ़ा है जब भी हम डिबेट करते हैं दोनों ही तरफ की सूचिया जारी करते हैं अब मैं आ जाती हूँ आपने कहा कि चुना जाता है लोगतंत्र में जो भी प्रतनिधी होता है अगर मैं बीते चार विधानसभा और लोगसभा दोनों को मिला कर उत्तर प्रदेश की बात करूँ जहां कि आप 2012 में मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं मेरा आपसे ये सवाल है बीजेपी 2017, 2014, 2019 और 22 40 से लेकर 50 फीसदी वोट शेयर वाली पार्टी रही है आप बेहन मैयावती के साथ लड़कर भी बीजेपी जहां 50 फीसदी हो जाती है 2019 में आप और मायवती जी दोनों मिलाकर भी 40 फीसदी को क्रॉस नहीं कर पाते हैं ऐसी मजबूत पार्टी से अखिलेश जी कैसे लड़ेंगे आप लोग उत्तर प्रदेश में इंडिया कितनी ताकत लगाएगा इसके लिए अब तो मैं कहूंगा कि TRP बढ़ाने के लिए PDA तक भी चैनल चलना थी है और PDA का हिसाब किताब आप लगा लेंगे तो नजाने कहां पहुंच जाएंगे बताइए पिछले चुनाव में समाजवादी पार्टी ने BJP का मुकाबला के ऐलाइंस करकरके और BJP पर हमसे ज़्यादा ऐलाइंस है 38 दलों के साथ यूपी में भी है तो सोच ये कितने कमजोर हैं उनके सामने जुकना पढ़ रहा है जो सुबह शाम BJP को नजाने क्या कहते थे उनके सामने BJP को जुकना पढ़ रहा है कहने को तो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है लेकिन सोच ओ किन के सामने जुकना पढ़ रहा है अभी वही ओंपरिकाश राजबर आपको कोस रहे है वो कभी इधर जाते है अब उधर जाते हैं अचा तो मैं आपसे सेमद दूँ अगर ये बात कह रहे हैं तो मैं आपसे सेमद दूँ कभी इधर क्या भी उधर अभी उधर फिर इधर आपके साथ भी आ जाएंगी चुनाब के पर जो जो एलाइंस है इस बार जनता हराने जा रही है पीछे मुड़कर के हम देखें अगर दिल्ली के दस साल यूपी के साथ साल हो जाएंगे आखरे के जनता को मिला क्या जो बातें कहीं गई क्या किसान की आए दो गुनी हो गई जो किसान को भरुसा दिलाए गया कि आपकी पैदावार की कीमत मिलेगी और कीमत ही नहीं आए दो गुनी होगी मुझे पूरे देश में ये बताईए किसी किसान की आए दो गुनी हो यो तो बता दीजे जो लोग आकड़े पेश करते हैं कि आज employment rate ये है unemployment rate ये है करोडों को नौकरी देदी मुझे बताईए कि कितने लोगों को नौकरी रोजगार मिलिये नौजमानों को आप डेटा बतारें सबसे ज़्यादा free है अरे data free की बात नहीं है सवाल ये होना चाहिए कि नौजमान को हमारे नौकरी और रोजगार मिल गया कर नौकरी रोजगार कहा है और फिर आपने क्या सबना दिखाया पहला investment meet की दूसी investment meet की defense expo किया अगर हम हिसाब किताब लगाएं तो 33 लाग करोड के MOU हुए अब BJP ने तो हलांकि कोई बात otherwise ना ले मेरी जिसको भी उसने देख लिया BJP के लोगों ने कि सूट पेने टाइप ने उसे MOU करा लिया 33 लाग करोड का MOU क्या उत्राएं जमीन पर योगी जी तो कह रहे है 2027 तक हम एक ट्रिलियन डॉलर की उत्तरप्रदेश को एकॉनमी के तरफ लेकर चले जाएंगे और उसकी और तेजी से काम चल रहा है उत्तरप्रदेश उनका आप कभी उससे पूछिएगा और बीजेपी के जो नेता है यहां पर कि बीजेपी अगर यूपी में वन ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी की बात कर रही है तो क्या ग्रोथ रेट होनी चाहिए हो आपर यूपी में 34 परसेंट की क्या सबना दिखा रहे हो आप और फिर अगर आप पेरामीटर्स देखें आप जो आपके नीती आयोग के हैं यूपी कहां ख़ड़ा है आप जी टुन्टी में बहस कर रहे हैं आप बात रखना चाहते हैं हेल्थ की आज यूपी की हेल्थ सिस्टम क्या हाल है आसोपालों का हालत देख लिजिए आप एक जिलासोपाल अगर बीजेपी ने बनाया हो दिल्ली और लख्लो की सरकार ने यहां पर गरीब का इलाज हो रहा हो तो मुझे बताईएगा आप एक जिलासोपाल और दबाई नहीं इलाज नहीं आप करें medical college बना दिया आपने, एक medical college में faculty पूरी हो, assistant professor, additional professor, professors, आप बताईए, और जिस शहर से आप आती है, बताईए, एम्स की हालत क्या है, आज क्या operation हो रहे हैं वहाँ पर, क्या वहाँ पर जो medical college बना खड़ा है, क्या वहाँ के technical या जो भी staff है, जो सहलियत PGI को मिलनी ची को पीटा, खुले आम पीटा सोचिए आप, यह है UP, इसलिए, वन ट्रिलियन डॉलर की economy का सपना मत दिखाईए, वो इसलिए कह रहे हैं, कि गरीब जनता समझी नहीं पाए, यह वन ट्रिलियन क्या होता है, यह वन ट्रिलियन वही है स्वच भारत जैसा, आप स्वच भारत म आपने का कि सब को जड़ू पकलवा दिया स्वच भारत में, क्या लगनू साफ हो गया, क्या वानसी साफ हो गया, क्या गोरकपुर में पानी नहीं भरता, क्या आगरा साफ हो गया, नदियां साफ हो गई, वो परमीटर्स कहा है नदियों के जिनके आपने वादा दिलाया थ आपने नाले नहीं बंद कर पाई और जो अच्छा काम कर रहे हैं उनको आप बुरा कहते हो कि बुरा काम कर नहीं लोग तो वन टिलियन डॉलर का सपना दिखाना और फिर एक्सप्रेस बें जो बनाए हैं कभी बंदेल खंड एक्सप्रेस बें जाईए आप और जो बच्पन म वे वो समाजवादियों का देन थी केवल उसमें समाजवादी हटा दिया पूरा अच्छल एक्सप्रेस बे और मैं आज आपके सामने कह रहा हूं क्योंकि यहां सर्फिस ट्रांसफोर मिलिस्टर आये थे वो गड़करी साब आये थे हाला कि उन्हें अच्छा काम किया लेकि आपने एक्सप्रेस बे बनाया तो इंडियन रोड कॉंग्रेस के हिसाब से आपने मीडन क्यों नहीं बनाया सर्वेस लेन क्यों नहीं मनाई और फिर जो वन ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी की सपना दिखा रहे हैं उन्होंने जो गोरगपुल लिंक बनाया है सोचेंगे क्या क काम की सराहना कर रहे हैं कुछ मुख्य अशोग गैलोज जी का उन्होंने नाम लिया इसके लावा कुछ दूसरे टाजियों के मुख्य मन्तियों का कि जो काम मैं कर रहा हूं आपने ये कहा लेकिन मैं फिर से आ जाती हूं तरप्रदेश पे आपने बहुत सारे मुद्दे ब 2017 में यूपी के लड़कों की बात कर लें समाजबादी पार्टी को कोई फायदा नहीं हुआ आप 25 से 47 सीटों पर आ जाते हैं 2019 में बहन मायवती के साथ आपका गटबंदन होता है 2014 में जिनके 0 सीटे थी आपके साथ लड़कर वो 10 सीटों पर पहुंच जाती है आप 14 में भ परिकरी जी की बढ़ाई देता उनको उनके काम के लिए लेकिन मेरा सवाल भी है कि यूपी जिसने सबसे ज्यादे लोगसभा के सांसत दिये जिसने दिल्ली की सरकार दो दो बार बनवाई आप दावा करते हैं कि एक लाग करोड का एक्सप्रेस वे बना रहे हैं आपने यूपी को क्यों नहीं चोड़ रहे हैं आप जो यूपी आपकी दिल्ली की सरकार दो दो बार बनवाया आप एक्सप्रेस से क्यों नहीं चोड़ रहे हैं यूपी अपने बजट से बना रहे हैं क्या दिल्ली के बजट से एक्सप्रेस वे नहीं बन सकता और आप बनाएंग जो बात आप ने कही, 2014 के बाद, BJP ने चुनाओ लड़ने का तरीका बदल दिया, और उसके मुकाबले में समाजवादी पार्टी लगाथार काम कर रही है, जो भी गडवंदन मैंने किये, मैंने बड़े दिल से गडवंदन किये, उनको सीट जादे देनी पड़ी होगी, उनक दिया हुआ समिदान, गाक्टर रामन लोया जी का देखा हुआ सपना, और नेता जी के संगर्स, जो उत्तर प्रदेश और पूरे देश के गरीबों के लिए उसका नुकसान पहुचाने जा रही है, इसलिए मैंने गडवंदन किया, और इस बार भी मैं और दलों से कहूंग कि बड़े दिल से आएं और समाजबादी पार्टी के साथ जुट करके, उसका सयोग करें और बीजेपी से मुकाबला करें। वो 62 पर गए और आप लोग 15 पर आगए। सवाल इतिहास का नहीं है, सबसे जादे घवराते तो यूपी से ही हैं। और हलांकि वो बाते मुझे कहने की नहीं है, मंच से, जो भीजे भी करती है, शाहिए लोग तंत्र में ऐसा किसी दलने नहीं किया होगा। आप चुनाव लड़ने जा रहे थे, आपने गरीबों से कहा और गरीबों को दिया अनाज, 200 रुपए का अनाज, नमक की कसम खिला दिया। आपने तेल दिया, रिफाइन, बोट मिल गया, रिफाइन तेल बंद हो गया, कहां रिफाइन तेल मिल ला है, कहां गरीब को मिल ला है, और भी जो मेनेजमेंट किया, हम लोग मेनेजमेंट से हा रहे हैं, जनता ने कभी नहीं हा रहाया, बीजे पी जो मेनेजमेंट कर ले आती है आखरी वक्त का उससे कई वारा हम लोगों के लिए हमारा एक दम मेंजमेंट ठीक है जो लोग गठवंदन में हैं एक दम तयार हैं और देखिए उसका प्रणाम देखिए ना आप इंडिया का मीटिंग हमारे दल जो साथ आ रहे उनकी मीटिंग आपने कितने बुला है चालिस लोग आप तो कहते हैं अकेले हैं चालिस लोगों क्या जरूत पड़ गई आपको ऐसे दल जिनके वारे में क्या नहीं लिखा गया वो तक बुलाए गए आपके और सोचिए किन दलों के सामने बीजेपी जुक रही है जिन दलों का कुछ नहीं है उनके सामने तो किस इस बात के लिए दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है और दज साथ से कौन साब ने जमीन पर काम कर दिया बीजेपी कह रही है देखन में छोटन लगे घाओ करे गंभीर जब थोड़े-थोड़े करके सबाज आएंगे एक साथ तो फिर उनके लिए मुश्किल नहीं रह इसके पहले कहा जा रहा है उत्तरप्रदेश के असी बिहार की 40 और महरास्टा की 48 सीटों पर आप लोगों में सीट शेरिंग फॉर्मूला तै हो जाएगा उसके लिए क्या आप लोगों की कोई बाचीत हुई है और अभी संयोजक का नाम ही कौन होगा आप लोगों में उधारन के लिए आधरी मंता बेनर जी जी है वो अपने प्रदेश में ताकतवर हैं बिहार में अधरी नितिश कुमार जी है तेजस्वी है आधरी डालू परसाद याद़ब जी है यूपी में समाज़ादी पार्टी है या अन प्रदेशों में ये ताकतवर निता हैं सीट अजस्मेंट कोई बड़ा सवाल नहीं है जब आप बड़े दिल से मिल रहे हैं तो सीट अजस्मेंट कोई बड़ा सवाल नहीं है दूसरी बात हुई कि कौन संयोजग बनेगा ये भी कोई बड़ा सवाल नहीं है हमारा इंडिया गडबंदन उसकी स्ट्राटेजी पीडिये मुकाबला करेंगे बीजेपी से लेकिन संयुजग को लेकर कोई फैसला नहीं हो पाया है यह कोई बड़ा फैसला नहीं है बड़ा काम यह है कि बीजेपी से मुकाबला करने के लिए गडबंदन बन गया लेकिन ती तो अकेले लड़कर उसको जीतने में इतनी मुश्किले नहीं हो जहां पर शेत्रिय दल मजबूत इस्तती में है वहाँ पर कॉंग्रेस के लिए क्या है आप कितनी सीटे देने जा रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी को उत्तरप्रदेश में यह फॉर्मूला है इसको लेकर यूप है क्योंकि उनके पास एक लोगसभा की सीट है तो समाझबादी पार्टी कितना कॉप्रमाइज करेंगे आप हमारा ट्रेकर्ट कॉर्ड देखिये समाझवादियों का समाझवादियों ने बड़े दिल से किसी वी दल के साथ गढदंकिया होगा तो बड़े दिल से गढ़द क्या दान की कीमत देने हैं आप हमारे मुख्धमिजी कह रहे हैं धान एक्सपोर्ट करेंगे उन्हें पते नहीं था दिल्ली ने एक्शंपोर्ट रोक रखंगा है पहले इन्हें आपस पास में तो समझाएये ईक कहरेहनी धान gider करेंगे हम चावल एक्सपोर्ट करेंगे डिल नहीं भड़ती है हर दिन एक लोग मर रहा एक लोग की जान जा रही है कोई दिन नहीं है जिस दिन उत्तरपदेश में किसी किसान की किसी गरीब की या किसी वहपारी की जान न जा रही है उससे सांड की वज़े से मैं नाम नहीं लेना चाहता था यूपी के सांड के वारे मैं मैं नहीं बूलना चाहता है, बस मैंने कहा कि नई भड़ती हुए सड़कों पर, सोची आप, वो कहते हैं नंदी है, अरे हम कैसे कहें नंदी है, जो यह नंदी कहें जान लेगा एक हर दिन, हमने कहा कि 15 साल से उपर वाले पढ़ने लिखने वाले बच्चों के लिए, नौकरी रोजगार का, क्या इंतजाम है आपके पास, कोई सपना नहीं, जितने बिजली के कारखाने लगे, जितने भी पावर प्लांट्स लगे, सब समाजवादियों की सरकार के देन है, एक भी बी जिस सवाल को आपने यहां पर उठाए है, अरे मैं कहना हूँ, बिजली नहीं है यूपी में, आपके सवाल आगे ले चलिए, यूपी में बिजली नहीं है, कब आती, कब जाती, किसी को नहीं पता, अरे यह जितने लोग बोलने हैं, इसमें सबसे पड़ा लिखा आदमी यह लग रहा है मुझे, एक पावर प्लांट बताईए जो बीजे ने लगाया हो, एक पावर प्लांट बतादे मुझे जो लगाया हो, ठीक है सब, प्लीज बैच जाएं, अरे बुजर्ग भाई, अग एक पावर प्लान लगाओ तो बता दो, बोलो बोलो, बोलिये, ए बोलिये, मैं आपसे कह रहा हूँ, पावर प्लान बताईए, कौन सा लगाओ एक बिजली का बताईए, ठीक है, इसा हो गए आप लोगों की बात, प्लीज बैजाएं, यह तरीका ठीक नहीं है, प्लीस सर, ये तरीका ठीक नहीं है, प्लीस मैं हूँ यहाँ पर सवाल पूछने के लिए, प्लीस सर, ये तरीका ठीक नहीं है, एक सेकन, एक सेकन, आराम से, मैं आपर सवाल पूछने के लिए हूँ, सभी से गुजारिश है, प्लीस सर, प्लीस आप बैच जाएं, आप हमारे म मैं खड़ा हूँ, बैठा हूँ यहाँ पर, अगर एक भी पावर प्लांट बिजली का लगाया हो, तुम्हारी सरकार ने तो बता दो हमें, अब क्या दाइवाई देख रहे हैं इधर उधर, मिलाओ, वाट से, फॉन मिलाओ, ठीक है, मैं फिर से लोटती हूँ, अगर एक पावर प्लांट लगाया हो, बिजली का, तो मुझे बता दो आप, बावा सोलर प्लांट लग रहे हैं, बाए भगवान, इनको क्यों आप डेलिगेट बनाते हो आप, सोलर प्लांट की बात कर रहे हैं, आराम से सर, प्लीज, एक स कि अपना समर्थक बेजें, तो पड़ा लिगा समर्थक बेजें, अखलेजी, आप मेरे सवाल का जबाब कीज़ें, आन पर समर्थक ना बेजें भाई, चीके साब, मैं आज आती हूँ, आप क्या नहीं कि बजली नहीं है, ये बड़ा मुद्दा है, लेकिन वही सवाल आकर खड़ा हो जाता है, फिर ये जो तमाम मुद्दे हैं, चाहें महंगाई हो, बेरोजगारी हो, मैं आप से ये सवाल कूछ रही हूँ, दोहजार बाईस में सांट का बहुत बड़ा मुद्दा था, आपने किसानों का मुद्दा उठाया, लखीमपूर खीरी में, किसानों का म करते हैं, जो बात आप कह रहे हैं, इलेशन कमिशन, मैंने अपनी पब्लिक मीटिम में कहा, अपने वर्कर्स की बीच में, कि इलेशन कमिशन से जो हम लोगों ने शिकायतें की थी, चुनायोग से जो शिकायतें की, एक भी शिकायत का निराकर्ण नहीं हुआ, नमर टू, हम हमारे बोट काटे जा रहे हैं, अधिकारी से मिल करके, और मैंने कहा मन से, कि समाजवादी पार्टी के समर्थकों का, बीजेपी ने चुनायोग से मिल करके, हजारों बोट काटे, इलेशन कमिशन मुझे नोटिस दिया, मैंने 18,000 बोट, जिन लोगों ने 19 में बोट डाले थे, और 22 में उनका डिलीटिड हो गया नाम, मैंने इलेशन कमिशन को विद एफिडेविट सूची दी, इलेशन कमिशन ने अगर एक भी अधिकारी खिलाफ कारवाई की हो, तो मुझे बताइए आप, यह चुनाव भेहिमानी और चोरी से जीते हैं, बाइस का चुनाव, को इलेशन कमिशन को दिया है कौपी मिला करके, एफिडेविट लगा करके, अठारा हजार प्रतिया, अठारा हजार वो बोर्ड जो उननिस में, डाला था बोर्ड, बाइस में डिलीटिड हुआ, मुझे बताइए आप, हम किससे नियाई की उमीद करें, आप अधिकारीों के खिलाफ एक डिम के कारवाई कर दें, आप देखना उत्रपदेश का पूरा फेर एलेक्शन होगा, एक आरो के खिलाफ कारवाई क्यों नहीं करता है, लेक्शन कमिशन, कर दे, वही विरोधी दल, जब राजस्थान, छातीजगर, करनाटका, हिमाचल प्रदेश, इन तमाम राज्यों में जीतते हैं, तो वही विरोधी दल हार जाएं, तो फिर एवियम में बीमारी हो गई है, बीजेपी ने करवा दीए, आप नकल मत करिये, अभी कोई एक एवियम के वाज वहां से आ रही थी, आपने सुन ली, एवियम बुले, मैंने एवियम का नहीं का, मैंने क के वियम ने की ख़िया हैं, गर कहीं शिकायत किसी पॉलिटीकल पार्टी ने की है, तो उन अधिकाने ओं खिलाफकार भाई, क्यों नहीं कर रहे हो, और क्यों चिन्नित की, आपने मुस्म और यादव का पॉड्य काट हा हा, आप कि इस और का बॉट नहीं काटा, क्यों आप परक्षे इंडिया को लेकर बहुत सारे सवाल हैं और कली खबर सामने आई है कॉंग्रेस पाटी के जो नए नवेले अध्यक्ष यूपी में बनाए गया है अजयर आए उन्होंने बयान दिया है कि अमेठी से राहुल गांधी फिर चुनावी ताल ठोकेंगे और प्रियंका ग कांधी बनारश से चुनावी मैदान में उतर सकती हैं कॉंग्रेस अपनी पूरी ताकत लगा देगी उनको जिताने के लिए तो आप भी वेलकम करेंगे अगर ये दोनों नेता आते हैं तो किवल दो सीट जिताने के लिए ताकत लगाएंगे अरे सब सीट जिताने के लिए अजय राय जी ने जो बयान दिया है उसको जिताने के लिए अपना स्टेटमेंट होगा लेकर जो भी ताकत लगाएं सब सीटों के लिए लगाएं अमेथी और बनारश से लड़ना चाहिए इन दोनों ही नेताओं का ये उनका पना पार्टी का डिसिजिएन हमसे किसी से बा ये क्या बात हुई अब जनिता को तो बताना पड़ेगा ना अब हमें बताएंगे कि हमें दोस्ती किस से करनी हो कैसे करनी है ये वी तो कमाल है फिर लेकिन विरोधी दलों को अगर इस तरह से आप एक साथ हैं तो आपको ये जानना जाना है जनता के सामने सब प्रत्यासी जा जाएंगे फूरा एलाइंस आ जाएगा फिर क्या चिपा जनता से अमेठी से अगर लड़ते हैं राहूल गांधी वैसे भी राय बरेली और अमेठी दोनों ही सीटों पर समाजवादी पार्टी प्रिश्टे तीन लोग सबाचनाव में अपने कैंडिडेट नहीं उतारत उसके बावजूद अमेठी हाड़ जाते हैं राहूल गांधी वैसे बात को आगे नहीं बढ़ना चाहता हूं और इसलिए मैंने नारा दिया है कि ये एलाइंस पीडिये से मिलकर कर असी का सी सिटाराईगा नितीश कुमार के फोल पॉर से चुनाव लड़ने के बड़ी जा कि खबरें चल नहीं थी कि दो बिधायक हमारी जा रहे हैं फिर पता नहीं कौन सा चेनल था वो चला था जहन जी जा रहे हैं अब यह नहीं सवाल आपने ख़़ा कर दिया लगातार इस तरह के खबरें हैं इस वज़े से सवाल आपसे पूछा जा रहा है हाला कि में चर्चा चीक है नितीश कुमार को लेकर एक और बात चुंकि उन्होंने बहुत महनत की है विपक्षे इंडिया को एक मंच पर लाने की कभी वो चट महागटवंधन कभी पट एंडिय कहां वो चले जाते हैं प्रशले कई चुनावों में ये लोगों के सामने हैं अभी अटल बिहार कि समाधी पर जाकर उन्होंने श्रद्धानजली अर्पित की ये तस्वीरे देखकर मन में इस तरह की सुखवगहट भी होती है क्योंकि इस तरह का अगर राजनती की तिहास किसी भी नेता वह बहुत बड़े नेता हैं बिहार वो जीते रहें कई सालों से मुख्यमंत्री है लेकिन राजनीती में वो कई बार इधर उधर चले जाते हैं तो इसको लेका डर भी बना रहता है आप लोगों के भीतर इसमें हम लों को बीजेपी से सीखना पड़ेगा बिलकुँ क्लेर्टी रखनी पड़ेगी हर इशू पर हम लोगों को कौन से इशू पर कोई इशू ह हर इशू पर बिलकुँ क्लेर्टी रखनी पड़ेगी उधर महराष्टा में जब शरत पवार और अजित पवार आपस में मिलते हैं तो भी दिल की धड़कने बढ़ जाते हैं मैं इतनी बड़ी रादनी इतनी करता मैं केवल यूपी तक सीमेत हूं कौन किससे मिला है कौन क से का जा रहा है मुझे नहीं पता लिए इसलिए मैंने का कि अगर बीजेपी को हराना तो बिलकुट क्लेर्टी होनी चीए कि हमारा एलाइंस है यह लोग है हम यह मुकाबला खरेंगे इन से सला तो देनी पड़ेगी ना आपको अगर इंडिया पूरे देश की बात हो रही ह है तो फिर मतलब महराष्टा में अगर इस तरह की इस्ति बनेगी उसका असर तो उत्तरप्रदेश पर भी पड़ेगा ना यह सला का मंच नहीं है यह आपके सवालों का मंच है और जो सला वाला मंच है वो 31 और एक तारीकों है बंबई में क्या सला देने जा रहे हैं आप मै मैं बस कहाना आप से कि हर इश्यू पर हमें बिल्कु क्लियर्टी होनी चाहिए जैसे मैंने क्लियर्टी पूछी बिल्कु क्लियर पूछा कि हमें एक बिली का काठाना बताओ उनी बता पा रहे है ठीक है एक बड़ फिर से उत्तरप्रदेश की पॉलिटिक्स पर वापस लो है अखिलेशी मेरा यह सवाल है आपने कहा कि यूपी की पॉलिटेक्स पर मैंने अपना पूरा जोर लगा कर रखा हुआ है फिर से मैं घूम कर आओंगी तमाम मुद्धे जो आप लोगों ने 2017-19-22 में उठाए हैं वही मुद्धे अलग-अलग रूपों में निकल कर सामने अभी नितिन गटकरीजी थे उन्होंने कहा है कि जो दुकान दिवालिया हो जाती है उसका बड़ बदल दिया जाता है इसी वज़े से आप लोगों ने अब यूपीय को हटा कर इंडिया नाम कर दिया है लेकिन उससे कुछ होने जाने बाला नहीं है तो इसका मदब उनके स अपना नाम बदकर इंडिया तो लगाता हुआ है कि नाम उसे से मत हूँ इसका मदला उन्होंने जो जंता के सामने मैनिफेस्टो रखे दे वो सब दिवालिया हो गए आपने का किसान की आए दोगुनी होगी कहां आए दोगुनी होई आपने का करोडों नौकरी दी जाएं आपने का 33 लाग करोड के M.O.U. हुए हैं कहां जमीन पर पहुचा है आपने कहा कि बुंदेल खंड में मिजाइल बनेंगी एरक्राफ्ट बनेंगे टैंक मनेंगे पताइए बुंदेल खंड में किस जिले में मिजाइल बन रही है तो इसका मुल आप दिवालिया हो गए इस पतापक्ष और विपक्ष को एक सुर में बोलनी की जूरत नहीं है आपने का 85% मैं सहम हो तो इस देश की महलाएं इस देश के पिशड़े इस देश के धलित क्या यह 85% के आबादी नहीं है क्या इनके बारे में नहीं बोला जाएगा तभी तो मैंने का एक चैनल यह भी शन आगया देखिए आपने बिल्कु सही सवाल पूछा मुझसे इसी तरह एक बहुत प्रतिस्टित अखवार ने मुझसे यही सवाल पूछा था और एक लाइव चैनल पर वो भी हुआ था देखिए अगर आप 85% दुनिया की गरीवी आवादी की बात कर रहें तो देश की जो उनके बारे में हम कास सेंसस का हैं तो क्या गलत कह रहे हैं हम और बिना कास सेंसस के उनको समाजी नयाय देपाना मुश्किल है विपक्षे इंडिया में बात हुई है कि आप इसको भी लेकर लोगों के बीच जाएंगे बिलकुल हम जा रहें और यह अभी का मुद्धा नही है कि हमारे देश की समस्या पॉलिटिकल नहीं है हमारे देश की समस्या समाजिक है सोशल इशूज है हमारे समाज की प्रॉब्लम और मैं जातिबात का आप प्यारूप नहीं लगा रहा हूं ना जातिबात की बात करता हूं मैं लेकिन मैं यह कहना चाहता हूं कि जो बाबास जो लोग आखरी व्यक्ति को मुखी धारा में खड़े होने की बात का हैं, तो उन्हें जातिवादी से कहते हैं, इसलिए मैं वो प्रतिस्थित अखवार और वो प्रतिस्थित चैनल के बारे में नहीं कहना चाहता हूं, मैंने उनको वहाँ जवाब दिया था, कि मुड करके द धर्म देखना है, नजाति बात देखना है, ठीक बात है, अच्छी बात है, वहीं आप लोग फिर पीडिये लेकर आजाते हैं, आप अगर सब का साथ कह रहे हैं, तो बिना गहर वराबरी खतम किये, सब का साथ कैसे संभव है, मुझे कोई समझा दी ये बात, जिन 80 करूर ल बाते जो कही जारी है अपनी उप्लबधी के तो जो एक्सप्रेस बे समाजवादियों ने बनाया जो देश का आज भी सब सब बहती ने एक्सप्रेस हुए है, क्या वह हमने जाती देख कर के बनाया, क्या किसी जाती की लेन अलग बना दी मैंने क्या, इन लोगों ने मुख्यमंतरी की ओर से आप पर इस तरह के आरोप लगाए गया और कुछ सवाल पूचे गए है, मुख्यमंतरी जी जी सदन में ये कह रहे थे कि च्यालेज में 56 आय और आए यादब हो गए, अरे बहाई, जालेज में 56 आय आई है, वह यादब कैसे हो सकते हैं, सोचे मुख और आपको भी एक दम आर्खाइम में देखना चाहिए कि मैं बात गलत तो नहीं कह रहा हूँ बीजेपी की ओर से कहा गया स्लिप आफ टंग छपपन में छियालीज की वो बात करे तो वो भी सूची देदें आगे बढ़ते हुए अगर छियालीज में छपपन स्लिप आफ टंग है तो छपपन में छियालीज की सूची देदें उनके आरोप पूरी तरह से खारिश कर रहे हैं आप खारिश नहीं जूट बोलते हैं वो अखलेश यादव जी क्या लोगसभा का चुनाव लड़ेंगे चुनाव लड़ना चाहिए कहां से लड़ेंगे पार्टी तेख रहेगी पार्टी का सबसे बड़ा चहरा आप है चुनाव तो होते ही इसलिए कि चुनाव लड़े जाएं आजमगर से लड़ेंगे या कन्नौट से लड़ेंगे बहुत सीटे हैं हमारे पास, मैं कहीं से भी लड़ जाओंगा, कुछ हमारे दर्शुकों को भी यहां पर ब्रेकिंग यूज दे कर जाएए, बहां पर आपके कारे करता और लोग भी सुन रहे होंगे, कहां से आपका दिल कहां से है लड़ने का, पार्टी तो तै कर लेगी, द कुछ इच्छा है कुछ लोगों की, जो पावर ब्लांट नहीं पता पायर उनकी इच्छा बहुत है, आप कहां से, मतलब कहां की बात करे हैं, वारांसी की, कनौज की, आजमगड की, कुछ एक तो बता दिएगी, यह हम बाद में फैसला लेंगे, जब तारीक आजाएगी, रहुल गांधी प्रियंका गांधी से क्या बातचीत होती है आपकी, विपक्षि गठवंदन को लेकाई? मेरी कोई बातचीत नहीं होती है, अगर बातचीत होती होगी तो मैं बतानी पाऊंगा. मेरी क्या बाते होती है, यह बात क्यूं बता दू में क्या बात होती है, सर आप विपक्षि गठवंदन के बड़े चेहरे हैं, तो पता चलना चाहिए ना कि अंदर आप लोगों की क्या बातचीत हो रही है, कैसे हराएंगी विजभी को, आपने बिल्कु सीक्रेट बना के रखा हुआ है, यह कोई सीक्रेट नहीं है, यह कोई सीक्रेट नहीं है, उसमें कोई बोलने की बात नहीं है, हमारे गठवंदन की बात होती है, और हम चाहते हैं कि सब मिलकर की चुनाव लड़े हैं, और अच्छी बात होती है, मायवती जी से आखरी बार आपकी कब बात च बहुजन समाज पार्टी के प्रतियासी को और मुझे जिताया जमें धन्यवाद देने गया तो मुझे मंच पर पता लगा कि गड़बंदन तूट गया है लेकिन मैं धन्यवाद देता हूं उस समय बीस्पी के कैडर के जितने लीडर्स थे वो एक भी मंच छोड़के नहीं ग करके एक भी मंच छोड़के नहीं गये थे यह सबसे बड़ी जीस समाजवादियों के हुई उस दिन बिना बहन मायवती के क्या विपक्षी इंडिया उत्तरप्रदेश में अधूरा नहीं रहेगा क्योंकि नवो एंडिया में अभी नवो इंडिया में है अभी देखिए उ उनको लेकर क्या कंफीजन है कोई कंफीजन नहीं लेकिन मैं कोई भी ऐलाइंस में चाहता हूं इसलिए मैंने कहा कि बहुत क्लिर्टी के साथ जाएंगे तो चुनाओ में लड़ा जाएगा और मुकावला किया जाएगा लेकिन कोशचे तो होंगी क्यूंकि उनका अपना ए कैसे बन गई आप लोगों के बीच में कोई कारण नहीं यह पॉलिटिकल रास्ते हैं अलग लग हम बीजेपी से मुकाबला करना चाहते हैं लेकिन कई बार मुझे यह लगता है कि जो उनकी रड़नीत है वो बीजेपी से रड़नीत मिलती जुलती है यह आरोप लगा रहे ह इसमें नहीं चाहता हूं बहुत क्लिर्टी के साथ जनता के सामने चुना लड़ने जाना चाहता हूं तो जनता यही सवाल फिर पलटकर आप लोगों से पूछेगी ना कि चुनाओं में जब जाना होता है तब आप लोग गठवंदन कर लेते हैं चुनाओं के दो दिन यह महँगाई और महँगाई तो एतनी है कि देखो आठ टमाठर की कीमत क्या है अरे भाई अरे टमाठर की कीमत अगर 40 रुपे बताओगे तो किस मूँ से अपने जाओगे गाउं में किस मूँ से जाओगे वो वीडियो वो निउस वो लोगों की बाते हैं वो सब कुछ पत हमारे बुजूर्ग साठ साल से उपर ओगे मैं कुछ कहूंगा निए उनको चीक है मैं मैं क्लियर कर देती हूँ जो में मैं क्लियर कर देती हूँ सर 220 रुपे किलो टमाठर था ये बिलकुल सही बात है लेकिन अभी मौजूदा बक में काफी रेट उसके गर गये हैं तो ये के वर्कर ने उस मुद्दे को उठाया आपने दुखंदार के पिता को और बेटे को दोनों को जेल भेज़ दी आपने केवल ये बताने के लिए कि टमाठर महगा भिकरा है दुनिया के लोगतंत में मुझे एक जगे बता दो जहां महगाई के सवाल पगर कोई सवाल करे सरक दुखंदार से तो आप उसको जेल भेज़ देंगे दुखंदार को आप पिता को और बेटे को दोनों को जेल भेज़ दी आपने और फिर आपने पुलिस लगा दी मंडी में दुखंदारों के घरों के दुखान के सामने पुलिस लगा दी और का कि इससे जादा बेज नही क्या है अरे आपको मिल गई लेकिन मुनाफ़ा क्या किसान को मिल आ यूपी में हमारे मुखंधी जी प्रति ऐसे से जाहूंगी पसबाणदा मुसल्मानों को लेकर बीजे पी तेजी से आगे बढ़ रही है और उनके बीच लगातार काम करें आपको लग रहा है कि मुसलिम वो मुश्किल होंगी है बीजे पी को सब जानतें हैं है जैसे आपने कları शुरु में के बोट के 사용 है लिए क्या करना पड़ता बीजे पी देखो बोट के लिए क्या नी कर रही है है कि किसको कले मिला रही हा हूँ किसके ली क्या कै रही है है एक जिन कामों को समाजवादियों ने किया उस समय बीज़एपी कहती थी के दिवाली आधिया नारे दिया थी दरार पड़ादा की थी और इसलिए हर बोटर समस्दार है कि बीज़एपी चाहिकर इसा कि रणीत कि राममंदर में बुर्ण-च Dáम मंदर चॉपीस जन्वरा में उसका उद्गाटन प्रधानमंत्री करेंगे तो क्या आपको लग रहा है महौल उस समय से बदलेगा बीजेपी जैसा कि उम्मीद कर रही है उसमें मुख्यूंती जी आएंगे अब पूजा में गय थे तो उसमें भी आएंगे ही तो अच्छी बात है अगर बनाए भगवान का मंदिर तो सब जाएंगे दर्शन करने आप अधिया नहीं जा रहे हैं भी मैं अभी हो कर क्या आया कैसा आस्ट दर्शन करने के लिए राम मंदिर जहां पर रामलला विराजमान हैं वहां पर दर्शन करने से क्यों बचते हैं अखिलेश जी यह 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 आपको किसना बता दि चुनाओ के समय यही सवाल किया था मैंने कहा कि मैं दर्शन भी करूँ गा और दर्शन भी दूँ गा लेकिंद बनाके त्यार करो लेकिन इसके साथ साथ जो हमारा मंदिर बना रहा है वहां भी आपको आके दर्शन करने पड़ेंगे भगवान तो अब्भी मिना रहे हैं आप अपने आप उला रहे हों, हम आपने आप उला रहे हैं, उसमें क्या गलत है? तो यह जो गाठे हैं यह बिना सुल्शाय बिना तो बीजेपी के सामने मजबूती से ताकत से कैसे लड़ेंगे आप लोग मैंने तभी शुरू में कहा जी टू बागी सब बीजेपी में जीरो कभी-कभी बीजेपी के जी टूंटी पे भी आप चर्चा करिये और यूपी में यह भी तक DGP नहीं बन पाया क्योंकि डोनों इंजें टकलारहा है है Dhilli वाला इंज और लगने जीरो आज तक पर्मिन डीजेपी नहीं है UP में गपार, दूसरों चालोंüne क्या हो रहा है, इससे ज्यादर बीजेपी में भी हो रहा है बीजेपी में भी दरार है और इधर बे इंडिया में भी दरार है सभाब के राजनीत है तो लेकिन आपको फिक्र बिपक्ष की है लेकि सत्ता में भी दरार है जहन्द चौधरी बाब सीटे मांग रहे हैं जिस तरह के खबरे आरी हैं लगाता Andrew आप सोथ में आप हम अपनी स्ट्रेटिजी आप से बैठ खेते कर लें कहीं वो अधर चले गए तो अभी सदन के भीतर आप लोगों के साथ खड़े नजर नहीं आए कोई कहीं नहीं जा रहा तो क्यों इसा चैनल पर चलाते हैं इतना बड़ा चैनल है कोई जाता है निकल कर सदन के बाहर तभी सवाल पूछा जाता है कि राज्जी सभा में वोटिंग के वक्त उनकी मौजूदगी क्यों नहीं होती है मुझे जो जानकारी है क्योंकि उनके परिवारे किसी की बीमारी थी जिसके कारण वो बोट डालने नहीं आपाई आखरी का एक सवाल असी में से विपक्षे इंडिय कि इसको कितनी सीट देनी है चले बहुत शुक्रिया होरु मुख्यमंत्री जी अखलेश यादव आपका आज तक केस मंच पर शामल होने के लिए और बड़े-बड़े दावे किये जा रहे हैं उनके दावे में कितना दम है इसके लिए तो दो हजार चौबीस का इंतजार कर